जैसे ही गर्मी ज़्यादा बढ़ती है तुरंत हमें याद आती है एयर कंडीशंस यानी AC की। लेकिन AC को हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता है और AC का ठंडी हवा तो सब लेना चाहते हैं, लेकिन बिजली का बिल देख के सब AC लगवाने से घबराते हैं। आज हम आपको बताएंगे एक ऐसा सेटअप जिसमें AC को आप बिल्कुल जीरो बिजली के बिल के ऊपर चला सकते हो। फ्री में चलने वाला AC के बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो घंटी का निशान इसको दबा लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज हैं हम अपने desi jamidar ऑर्गेनिक फार्म पे और हमने यहाँ पे AC का पूरा सेटअप किया है, वो भी बिना लाइट के, और पूरे दिन हमारा AC चलता है और सूरज ढलने के बाद में भी लगभग दो से ढाई घंटे तक हमें इन्वर्टर के ऊपर जो AC का है वो बैकअप मिलता है। तो कितने किलोवाट का इन्वर्टर रखा है, कितने किलोवाट की प्लेट्स लगाई हैं और कौन सा हमने AC लिया है, कितने बाई कितने का कमरा है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें सिलेक्शन करना है कमरे का साइज कितना है, उसके हिसाब से कौन सा AC सही रहेगा। तो हमारा जो कमरा है ये बारह बाई चौदह का है और टोटली जो है वो नौ इंच की दीवार है। साथ ही साथ में जो हमने है ये, अ, पीवीसी की सीटें लगवा रखी हैं जो कि हीट इंसुलेशन का भी काम करती है और लुक को भी एनहेंस करती हैं। ये लगाने के बाद में हमने इस एरिया के हिसाब से डाइकिन कंपनी का एक टन का इन्वर्टर AC खरीदा है, वो भी थ्री स्टार रेटिंग्स के साथ में। AC का सिलेक्शन करने के बाद में बात आती है कि इसको चलाने के लिए हमें solar plates कितने चाहिएंगे और इसको बैकअप देने के लिए इन्वर्टर कितना चाहिएगा या कंट्रोलर कितना चाहिएगा। तो हमने जो AC है ये इन्वर्टर AC लिया था डाइकिन कंपनी का। इसकी एफिशिएंसी की अगर मैं बात करूं तो कूलिंग कैपेसिटी इसकी नॉर्मल AC से डाइकिन के AC की ज़्यादा रहती है, इसलिए मैंने थोड़ा सा कॉस्टली भले ही हुआ लेकिन मैंने डाइकिन को चुना। उसके बाद में मैंने जब इसका लोड कैलकुलेशंस देखा तो इन्वर्टर AC जो है वो सडन लोड नहीं मारता है, उसका कंप्रेसर आपको एक कंटिन्यूअस फ्लो में लोड रहता है और एक इन्वर्टर के ऊपर आप आसानी से चला सकते हैं। उसकी मैंने कैपेसिटी देखी तो वो सात सौ से आठ सौ वाट तक मैक्सिमम लोड उसका जो है। तो मेरे को इन्वर्टर वो चाहिए था जो मिनिमम पंद्रह सौ से दो हज़ार वाट तक का जो पावर प्रोड्यूस करता हो। तो मैंने जो है वो स्मार्टन का चौबीस Volt का मैंने इन्वर्टर लिया जो टू पॉइंट टू किलोवाट तक की मैक्सिमम पीक पावर दे सकता था। लेकिन उसके बाद में इन्वर्टर का बैकअप हमें सिर्फ दो घंटे तक चला सकता था, उसके लिए हमें लाइट की आवश्यकता थी। लाइट इतनी चाहिए जो दिन में भी पूरे दिन AC चला दे और साथ के साथ इन्वर्टर को भी चार्ज करे। उस केस में हमने दोबारा से लोड को कैलकुलेट किया और टोटल जो है वो तीन सौ पच्चीस पच्चीस वाट की चार प्लेट जो है वो हमने लगाई। तीन सौ पच्चीस पच्चीस वाट की चार प्लेट अगर हम लगाते हैं तो तीन सौ पच्चीस इंटू तीन सौ पच्चीस आपका तीन सौ पच्चीस प्लस तीन सौ पच्चीस हो गया टोटल छह, साढ़े छह सौ और एक प्लेट और टोटल तेरह सौ वाट हो गया।
तो 1300 वाट जब हमने लोड लगा, 900 वाट जो हमारा है वो इन्वर्टर, ये इन्वर्टर AC जो है वो कंज्यूम करेगा और 400 वाट से हमारा इन्वर्टर जो बैटरियाँ हैं वो चार्ज होती रहेंगी रात के लाइट के बैकअप के लिए। सिर्फ चार प्लेट लगाई है, 325 वाट की एक प्लेट, और जो है दूसरा हमने इन्वर्टर लिया है स्मार्टन का 2.2 किलोवाट का। उसके बाद में हमने दो बैटरियाँ ली हैं उकाया कंपनी की, और हमारा AC जो है वो पूरे दिन नॉन स्टॉप चलता है। पहले हमने तीन प्लेटें ऐड की थी लोड के हिसाब से, लेकिन उससे क्या है इन्वर्टर चार्ज नहीं हो पा रहा था, केवल AC जो है वो रन हो रहा था। और जैसे ही धूप कम होती थी इन्वर्टर का बैकअप जो है वो AC में, इसी AC खींच लेता था, इन्वर्टर हमारा डाउन हो जाता था शाम के टाइम पे। अभी हम पूरे दिन AC को चला सकते हैं और शाम को AC बंद कर सकते हैं जब हमारे यहाँ पे ठंडा हो जाता है, क्योंकि चारों तरफ पेड़ पौधे हैं। तो खेत के अंदर हमने जो ये सेटअप है ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, हमारे यहाँ पे लाइट का कोई कनेक्शन नहीं है। इसकी अगर ओवरऑल कॉस्ट की मैं बात करूं, मेरे को जो AC है ये विद इंस्टॉलेशन 34,000 का पड़ा था। इन्वर्टर की अगर मैं बात करूं तो लगभग ग्यारह हजार रुपए का मेरे को पड़ा था। दो बैटरी पांच साल की वारंटी के साथ के अंदर मेरे को साढ़े तेरह हजार रुपए की पड़ी थी, डेढ़ सौ डेढ़ सौ एम्पियर की उकाया कंपनी की। उसके बाद में अगर मैं प्लेट की बात करूं, दो स्टैंड डबल प्लेट के बत्तीस सौ रुपए के, जिसके ऊपर सोलर माउंट कर रखा है। और अगर प्लेट्स की मैं बात करूं तो लगभग मेरे को अट्ठाईस रुपए वाट में ये प्लेट्स पड़ी थी टोटल। तो तेरह सौ वाट है तो तेरह तीन उनतालीस, लगभग सैंतीस अड़तीस हजार रुपए का ये पड़ा था। तो अगर अप्रोक्स इन्वेस्टमेंट की मैं बात करूं तो <clears throat> लगभग लगभग पिचासी हजार रुपए के करीबन मेरी टोटल इन्वेस्टमेंट हुई इसके अंदर। वायरिंग वगैरह मेरे पहले से हो रखा था। उसके बाद अब मैं पूरे दिन बिना बिजली के बिल की फिक्र किए और AC का आनंद हम यहाँ पे ले सकते हैं। तो ये तरीका था कि आप AC के लोड को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे फ्री में आप AC पूरा दिन चला सकते हैं अपने फार्महाउस पे या अपने घर पे। तो दोस्तों सोलर एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, इसको अपना के आप अपने बिजली के बिल को जीरो नहीं बिल्कुल माइनस में भी कर सकते हैं। आप अगर अच्छा आपकी छत पे स्पेस है तो सोलर के ऊपर जो है होम सोलर सिस्टम के ऊपर गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडी भी देती है, वो भी आप अपने नज़दीकी ई, ई सेवा केंद्र में जाके और पता कर सकते हैं और अपने बिल को जीरो कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, तो जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।